मिलिए मेरे hair accessories से जो कि बिलकुल बेगर है वैसे इनसे भी जादा मेरे पास थे बट कोई-कोई गुम हो चुके है सो इनके लिए घर बनाना तो बनता है मैं सब भी waste चीजों का use करके इनके लिए एक cute सी basket बनाऊंगे सबसे पहले मैंने cardboard के दो circles कट कर लिये थे इन पर मैं जूट रोप को round करके stick कर रही हूँ using favicol मुझे ऐसे ही मज़ेदार crafts बनाना पसंद है सो मेरे साथ जूडे रहने के लिए मुझे subscribe कर लेना और इसके final look के लिए वीडियो को इंटक जरूर देखना अब हम यूज करेंगे thick wires का इन्हें मैंने अलग-अलग size का cut कर लिया है circle पर थोड़ा थोड़ा distance छोड़ के हम इने stick कर लेंगे using glue gun कर दोड़ा थोड़ा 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 थो अब यूज करते हैं जूट रोप का इसका एक साइड यहाँ पे स्टिक कर लेंगे हम पहले वायर के इनर साइड में से रोप को पास करेंगे देन एक वायर को में छोट देना है और नेक्स्ट वाले वायर के आउटर साइड में से पास करेंगे यही वाले प्रोसेजर हमें रिपीट करना है जिससे पुरी पासकेट बन जाएगे पास करेंगे झाल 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 उपर का रफ पोर्शिन चिपाने के लिए मैं जूट रोप की ही ब्रेट बना रही हूँ झाल झाल इसे हम बास्केट के एजेस पर स्टिक कर लेंगे झाल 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 जूट पेपर से में छोट आसा फ्लार बना रही हूँ इसे हम बास्केट के सेंटर में स्टिक करेंगे आप इसकी जगा आर्टिफिशल फ्लावर का भी यूज़ कर सकते हूँ झाल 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 फाइनली मेरे बेगर हेर एक्सेसरीस के लिए घर बन चुका है चलो इन्हें इसमें सेफली रख देते हैं अब ये मुझे जल्दी मिलेंगे तो आपको एडिया कैसा लगा कॉमेंट में जरू बताना और आगे भी ऐसी एडियास के लिए मुझे सब्सक्राइब कर लेना मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक केर एंड थांक्स फोर वाचिंग